Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, आपका आज बिजनेस मैथमेटिक्स का आपकी क्लास नंबर वन है और आज हम आपके जो यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं कैलकुलस फर्स्ट। तो ये आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट सेशन रहने वाला है क्योंकि कैलकुलस से रिलेटेड आपके एग्जाम्स में दो क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आते हैं और मोर देन टू क्वेश्चंस भी होते हैं। कुल मिलाकर के आपके एग्जाम्स में कैलकुलस से अगर आप ऑप्शंस की भी बात करें तो आपके चार सवाल बन जाते हैं कैलकुलस से। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका कैलकुलस और आपके बिजनेस मैथमेटिक्स में हर यूनिट्स अपने आप में पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट है, किसी दूसरे यूनिट्स पे उनका कोई भी लिंक नहीं है, कोई कनेक्टिविटी नहीं है, बिल्कुल फ्रेश है, उससे दूसरे यूनिट से कोई लेना देना नहीं है। तो चलिए आज मैं जिस यूनिट की बात कर रहा हूं कैलकुलस, तो कैलकुलस में बेसिकली आपको क्या पढ़ने को मिलेगा? कैलकुलस में आपको एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब सवाल यह है कि सर किस तरीके के एप्ली बेस्ड क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे? तो जब हम उस एप्लीकेशन पर आएंगे तो जरूर हम उस क्वेश्चंस को भी देखेंगे और उसको हम सॉल्व भी करेंगे। लेकिन आज की क्लासेस में हमें एप्लीकेशन पे नहीं जाना है। आज की क्लास बेसिकली आपके जो है कैलकुलस से रिलेटेड बेसिक क्लासेस है, जिसमें कि हर एक बच्चा जिसको गैप हो चुका है मैथ्स पढ़े हुए उसको भी थोड़ा सा रिमाइंड हो जाए और वो बच्चा जिन्होंने मैथ्स पहले नहीं पढ़ा है वो कंफर्टेबल हो जाए। तो आज की क्लास बिल्कुल बेसिक क्लास रहने वाली है, बेसिक चीजें बताऊंगा और आगे इन चीजों का एप्लीकेशन पे हम यूज करेंगे कि जो आज आप सीखेंगे उसका यूज डेफिनेटली एप्लीकेशन में आपका होने वाला है। तो कैलकुलस फर्स्ट, चलिए सबसे पहले आज की क्लास में आप समझेंगे डेरिवेटिव क्या होता है, व्हाट इज द डेरिवेटिव, और इसी को हम differentiation भी कहते हैं, दोनों बात एक ही है। तो बच्चे डेरिवेटिव क्या होता है? जनरली अभी तक आपने अपने क्लासेस में भी आपने पहले भी शायद निकाला होगा, पर यहां पर मैंने आपको पहले ही कह दिया था बैच स्टार्ट करने से कि मैं ये कंसीडर करके चलूंगा कि आपने पहले कुछ भी नहीं पढ़ा हुआ है, जो आप पढ़ रहे हैं मेरे साथ में स्टार्ट कर रहे हैं। तो चलिए ये मान के चलता हूं आप में से किसी बच्चे को डेरिवेटिव का मीनिंग नहीं पता। तो बच्चे differentiation क्या होता है? जनरली हम देखते हैं कि differentiation करते रहते हैं, सॉल्व करते रहते हैं, पर पता ही नहीं कि बेसिकली क्या है और ये किस यूज में आता है। तो आइए आज की क्लास में सबसे पहले आप अपने डेरिवेटिव के आप मीनिंग को समझिए क्या होता है। देखिएगा ऐसे बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं जो एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं। कुछ एग्जाम्पल भी, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इकोनॉमिक्स से अगर आप एग्जाम्पल लेते हैं तो आप यहां पर ले सकते हैं कि प्राइस और डिमांड, प्राइस और डिमांड दो एक ऐसे एलिमेंट्स हैं हाँ जी बच्चे, तो अब देखिएगा कि बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो एक दूसरे पे डिपेंडेड होते हैं। फॉर एग्जांपल आप प्राइस एंड डिमांड की मैं बात करता हूं तो डिमांड प्राइस पर डिपेंडेड रहता है। प्राइस अगर इंक्रीज होता है तो डिमांड डिक्रीज, और प्राइस डिक्रीज होता है तो डिमांड इंक्रीज। ये बात आप जा, जानते हैं कि ऐसे बहुत सारे एलिमेंट्स होंगे जो एक दूसरे पे डिपेंडेंट होंगे। तो बच्चे हमें मालूम है कि अगर एक में चेंज आ रहा है तो इसका इफेक्ट दूसरे में पड़ेगा, दूसरे में भी चेंजेस आएंगे, ये बात हमें मालूम है। लेकिन सिर्फ इसी से बात नहीं बन जाती है, हमें एग्जैक्टली ये भी पता होना चाहिए कि एक में अगर इतना चेंज आया है तो इसका इफेक्ट दूसरे पर कितना पड़ेगा, और ये चीजें हमें पहले से ही पता होनी चाहिए, जिससे कि अगर मैं प्राइस बढ़ा रहा हूं तो मुझे मालूम होना चाहिए कि डिमांड कितना कम होगा, जिससे कि मैं अपने जो है सप्लाई उस हिसाब से मेंटेन रखूं। अगर प्राइस कम कर रहा हूं तो मुझे पता है डिमांड बढ़ेगा, लेकिन मुझे पहले से पता होना चाहिए डिमांड कितना बढ़ेगा, जिससे कि मैं अपनी सप्लाई उस हिसाब से मैनेज कर पाऊं। तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि एक में चेंज आया तो दूसरे में भी उसका चेंज आएगा, अब दूसरे में कितना उसका चेंज आएगा अगर आप ये कहते हैं तो चेंज होने के बाद पता चलेगा, तो भाई साहब फिर पढ़ाई लिखाई का कोई फायदा नहीं है। हमें पहले से ही पता होना चाहिए कि एक में चेंज आने से दूसरे में उसका क्या इफेक्ट पड़ता है। इसी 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 आंसर्स को पहले ही इस चीज को फाइंड कर लेने को हम differentiation डेरिवेटिव कहते हैं। कैसे? कुछ एग्जांपल से आप कहेंगे सर प्रूफ करके बताओ जरा। तो चलिए कुछ एग्जांपल लेता हूं मैं कि बच्चे मान लीजिए कि आपके पास में y equals to x square है, एग्जाम्पल लेते हैं y equals to x square है, तो यहां पर आपके पास में दो क्वांटिटीज है, एक y वेरिएबल है और एक आपके पास में x वेरिएबल है। अब आप इस बात को जानते हैं कि अगर आप x में चेंज करेंगे तो ऑब्वियसली y में भी चेंजेस आएगा। फॉर एग्जांपल अगर आप x की वैल्यू वन रखते हैं, अगर आप x की वैल्यू यहां पर वन रखते हैं तो y क्या आएगा आपके पास में वन, बट x की वैल्यू अगर आप टू रखेंगे तो y क्या हो जाएगा फोर, और x की वैल्यू अगर आप थ्री रखेंगे तो y का रिजल्ट क्या आएगा आपका नाइन। तो आप x में वैल्यूज चेंज करेंगे तो इसका इफेक्ट y पर भी पड़ेगा। तो यहां पर दोनों क्वांटिटीज क्या है, डिपेंडेड है। तो आपके पास में देख रहे हो कि यहां पर आपके पास में y बेसिकली x पर डिपेंडेड है कि x में चेंज आ रहा है तो y पे भी चेंज देखने को मिल रहा है। x अगर टू रिप्लेस कर दूं तो y का रिजल्ट क्या आएगा, y का रिजल्ट आपके पास पे अगर आप देखिएगा x अगर टू हो जाए तो y का रिजल्ट क्या आया, y का रिजल्ट फोर आया। अगर इसी केसेस में आपके पास में x की जगह पर अगर आपका मैं थ्री रख दूं तो y का रिजल्ट क्या आएगा, y का रिजल्ट आपका नाइन आएगा। तो आप क्या देख रहे हैं, आप यहां पर ये देख रहे हैं, ये ऑब्जर्व कर रहे हैं कि आपके पास में x में चेंज हो रहा है तो y पे भी चेंज हो रहा है, तो कहीं ना कहीं y आपका x पर डिपेंडेड है। तो आपके क्वेश्चंस में, आपके एप्लीकेशंस में ऐसे बहुत सारे आपके पास आ, सारे आप उन वेरिएबल्स पे काम करेंगे, उन क्वांटिटीज पर आप काम करेंगे जहां पर वो एक दूसरे पर डिपेंडेड है। जब वो आएगा तो मैं आपको टाइम टू टाइम हर क्वेश्चंस के बारे में डिटेलिंग में बता, बड़े डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि बिजनेस मैथ्स में बिजनेस मैथ्स तो है ही, लेकिन इकोनॉमिक्स भी भरपूर मात्रा में भरी हुई है। और ऐसे अगर आपके पास में इकोनॉमिक्स की नॉलेज नहीं है या फिर टीचर अगर इकोनॉमिक्स को अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है तो बिजनेस मैथ्स मैथ्स पढ़ा सकता है कि मैथ्स का टीचर, लेकिन बिजनेस मैथ्स को पढ़ाने के लिए इकोनॉमिक्स की बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। तो वो आपके पास में आगे टर्म्स आएंगे, जब एप्लीकेशन होगा तो मैं इकोनॉमिक्स का भी उसमें यूज करूंगा, बहुत अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन करूंगा। फिलहाल आज आप differentiation का मतलब समझिए क्या होता है। तो अभी तक मैंने आपको ये बताया है बच्चे कि बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं, अगर एक में चेंज करोगे तो फिर दूसरा भी चेंज होता है। अब सवाल यह है कि एक में अगर चेंज हो रहा है तो दूसरा किस हद तक चेंज होगा, किस हद तक बढ़ सकता है या किस हद तक कम हो सकता है। इसी को कैलकुलेट करने को ही differentiation कहते हैं। अगर मैंने एक में माइनर सा चेंज करा तो दूसरा किस लेवल तक चेंज हो सकता है, इसी को हम क्या कहते हैं, differentiation हम कहते हैं। कुछ और एग्जांपल लेता हूं मैं यहां पर, आप मेरे बात समझिएगा और कुछ एग्जांपल लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लें, चलिए एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए बच्चे की स्क्वायर है, ठीक है, आपके पास में एक स्क्वायर है। अब स्क्वायर है तो इसकी जो साइड्स है वो इक्वल होती हैं, तो इन साइड्स को आप ये कंसिडर कर लें, लेट की साइड्स आपके पास में एक्स है, ठीक है, चाहे वो लेंथ और ब्रेथ हो, सारी साइड्स क्या होंगी इसकी, एक्स होंगी। और जो आपके पास में इसके साइड्स के बीच का जो स्पेस है, ये बेसिकली क्या होता है, ये एरिया होता है। तो आप ये अज्यूम कर लीजिए कि ये एरिया जो है आपका, एरिया आपके पास में बच्चे वाई है, एरिया आपका वाई है। क्लियर है? अब यहां पे देखिए एक चीज आप कि आपका जो एरिया बेसिकली अगर आप कैलकुलेट करते हैं, एरिया क्या होगा, साइड का स्क्वायर एक्स स्क्वायर। इस बात को आप समझिए पहले। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकता हूं मैं, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का भी ले सकता हूं कि प्राइस में चेंज करा तो पता होना चाहिए कि डिमांड में कितने चेंज आएगा, तो जिससे कि हम पहले से अवेयर रहें डिमांड को लेकर के। वो सारे एग्जाम्पल्स मैं क्वेश्चंस और एप्लीकेशन के साथ साथ लेता चलूंगा। फिलहाल अभी आप इसका इतना सा मीनिंग समझिए क्या है। अब देखिएगा, अगर मैं बात करता हूं इसका डेरिवेटिव, तो डेरिवेटिव का तो मतलब ये हो गया कि आप क्या करते हैं, डेरिवेटिव का मतलब वो अभी भी बताऊंगा, फिर भी सुन लीजिए। अगर मैं इसका डेरिवेटिव लेता हूं, मींस डेरिवेटिव अभी मैं सिखाऊंगा, अभी मैं कुछ बता नहीं रहा, D Y upon D X. आप कहेंगे सर ये क्या है, बात करूंगा मैं इसकी, आप पहले बस देख लीजिए अभी आप D Y upon D X, तो ये होता है हमारे टू एक्स, ये डेरिवेटिव होता है, ठीक है। ये कैसे आया, क्यों आया, रूल्स क्या है, बात चर्चा करूंगा। फिलहाल अभी देख लीजिएगा, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव अगर हम लेंगे, मतलब कि d y upon d x equals to two x. अब इसका क्या मतलब है उसकी बात करूंगा, ठीक है। अब देखिएगा यहां पर इसका मतलब बच्चे ये हुआ, मेरे पास एक इक्वेशन आया है यहां पर, जैसा आप देख पा रहे हैं कि y equals to x square, ठीक है। तो यहां पर y जो है डिपेंडेंट है पूरी तरीके से x के ऊपर, तो x में चेंज आएगा तो y में भी चेंज देखने को मिलेगा। तो फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि इस समय मेरे पास में x क्या है, x मेरे पास में इस समय टू है, x क्या कंसीडर कर लिया मैंने टू।
तो मेरा y क्या आएगा, y मेरा आ जाएगा फोर, ठीक है। अब x में बिल्कुल माइनर सा चेंज करता हूं मैं, बिल्कुल छोटा चेंज करना है, मतलब यहां पर ऐसा होता है आपके पास में जिसके रिस्पेक्ट में आप निकालते हैं उसके रिस्पेक्ट में, मतलब x जो है जीरो के नियरेस्ट चेंज हो, इसको कहते हैं। X में जो चेंज होगा बहुत कम चेंज हो, तो x में बहुत माइनर सा चेंज करके आप देखिए पहले, तो आप x में अगर चेंज कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से माइनर सा चेंज करने का मतलब हो गया टू पॉइंट जीरो जीरो, आप कुछ भी कर सकते, जीरो जीरो आप वन कर लीजिए लाइक दिस। अब x आपका ये टू है, तो अब आपके पास में y की वैल्यू क्या होगी, तो y की वैल्यू क्या होगी, आप x की जगह पर आप ये रखते हैं तो y की वैल्यू देख लीजिए आपकी क्या आने वाली है। देखिए एक कैलकुलेटर आप अपने एग्जाम में तो आप यूज कर ही सकते हैं, ऑब्वियसली आपको अलाउ है। इस कैलकुलेटर से मैं सब कुछ log table, log, anti log सब आता है आपका, पावर, इनवर्स पावर सब कुछ आपके पास में, आपको उसका एक मेथड होता है जो एग्जाम्स में सॉल्व करना होता है। लेकिन साथ साथ मैं कैलकुलेटर पे भी आपको बताऊंगा कि पावर वन बाय टेन कैसे सॉल्व करते हैं, आपका जो है लॉग टेबल कैसे सॉल्व करते हैं, ई रेज टू पावर समथिंग कैसे सॉल्व करते हैं, मैं आपको हर एक चीज बता दूंगा कैलकुलेटर पर ही, बट टाइम टू टाइम बताऊंगा, जैसे जैसे टॉपिक आएगा वैसे वैसे क्लियर करूंगा, ठीक है। हाँ जी, तो आपके पास में यहाँ पर, आ, x की वैल्यू अगर आप two point zero zero, two point zero one अगर आप रखते हैं इंटू, तो आपका जो है y क्या आएगा, y आपके पास में आ रहा है बच्चे four point zero zero four zero zero one, ये आपके पास में y आ रहा है। अब आप देखेंगे यहां पर कि मैंने सबसे पहले आपका y डिपेंडेंट था x के ऊपर, x पे, तो आपके पास में चेंज इन x क्या हुआ, चेंज इन x क्या आया, तो चेंज इन x आपका पॉइंट जीरो जीरो वन आया है। इस बात को आप एग्री करते हैं। तो आपका y में भी चेंज आया बच्चे, तो y में कितना चेंज आया, तो आप चेंज इन y, तो उसको डेल्टा y भी कहते हैं, चेंज इन y कितना चेंज आया y में, तो y में zero point zero zero four zero zero one change आया। अब आप इस चीज को देखिएगा, मैं ये देख रहा हूं कि जो x में चेंज करने के बाद, x में चेंज करने के रिस्पेक्ट में x के कंपेरेटिवली जो x में चेंज आया, पहले x में चेंज आया फिर उसके बाद y ने अपना जो है रिजल्ट दिखाया, तो x में चेंज आने से y कितने टाइम्स रिफ्लेक्ट हुआ है, मैं ये जानना चाहता हूं, y में x के कितना टाइम्स चेंज हुआ। तो मैं कैसे समझूंगा इस चीज को, मीन्स मैं आपका ये समझने की कोशिश कर रहा हूं, delta y upon delta x, delta y upon delta x. तो डेल्टा y, y में कितने टाइम्स इसका रिजल्ट देखने को मिला, जो चेंज देखने को मिला, तो zero point zero zero four zero zero one, और x में क्या चेंज आपका देखने को मिला था, zero point zero zero one. Clear है बच्चे? तो अब आपके पास पे देखें तो आपका क्या आ रहा है कि आपके पास में डिवाइडेड बाय क्या चेंज देखने को मिला? Point double zero four double zero one divided by point double zero one. क्या चेंज देखने को मिला आपको? आपका रिजल्ट आ रहा है D Y upon D X approximate आपके पास में बिल्कुल फोर आया, अप्रोक्सीमेट फोर आया आपके पास में। क्लियर है बच्चे? तो क्या चेंज देखने को मिला आपके पास में? आपको यहां पर आप देखिएगा कितना चेंज आया आपके पास में, क्या अप्रोक्सीमेट आपके पास में यहां पर फोर आया। अब यहां पर आप इस चीज को जरा समझने की कोशिश करें कि x आपके पास में यहां पर क्या रखा था, ये तो आपके पास में ये आ गया कि आपने अगर x में चेंज करा तो y में कितने टाइम चेंज आया, तो फोर पॉइंट बेसिकली आपके पास में फोर पॉइंट जीरो जीरो वन है, फोर पॉइंट जीरो जीरो वन है ये कि x में चेंज करा तो y में कितने टाइम्स चेंज आया। तो यहां पर अगर मैं x की जगह पर, क्योंकि मेरे पास में x मैंने क्या रखा था, x की अगर मैंने यहां पर टू रखा, तो अगर मेरे पास में टू है और x की जगह पर मैं यहां पर क्या रख रहा हूं, x की जगह पर यहां पर मैं अगर टू रख रहा हूं, तो ये बता रहा है कि मेरा y जो है कितने टाइम्स रिफ्लेक्ट करेगा, x की वैल्यू टू है तो y कितना रिफ्लेक्ट करेगा, तो फोर। इस चीज को आपका ये क्या बता रहा है, डेरिवेटिव से ये बात मुझे बड़े इजीली पता लग पा रही है, मुझे इतना कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी जो कि मेरे को डेरिवेटिव बताती है। तो डेरिवेटिव का मतलब ये हो गया, इसका मतलब हो गया कि आपको ये बताना है डेल्टा y, इस y में कितना चेंज आ जाएगा विद रिस्पेक्ट टू अगर x में थोड़ा सा चेंज करें तो। बात समझे, आपसे ये पूछा जा रहा है, क्लियर है? इसका मीन्स, इसका मतलब क्या हुआ कि डेल्टा मतलब चेंज, चेंज को बोलते हैं डेरिवेटिव ऑफ y, y में कितना चेंज आएगा x के रिस्पेक्ट में जब हम x में चेंज करेंगे, तो डेरिवेटिव ऑफ x, तो x जो चीज नीचे आती है उसी के रिस्पेक्ट में होता है। तो इसको हम सॉल्व क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या रिजल्ट आए, टू एक्स। अब x की वैल्यू अगर आप टू रख रहे हैं तो आपके पास में ही बता देगा कि आपका फोर टाइम्स के आसपास चेंज आ जाएगा। तो डेरिवेटिव इस काम को बहुत इजीली कैलकुलेट कर सकता है जिसमें आपका इतना टाइम कंज्यूम होता है। तो बेसिकली चेंज रेट को फाइंड करने को ही हम डेरिवेटिव कहते हैं कि जो चेंज रेट है वो क्या रहने वाला है। अब डेरिवेटिव, अब आप कहेंगे, आपके मन में एक सवाल होगा कि सर ये कैसे आपने एक्स स्क्वायर को आपने टू एक्स कैसे लिखा, कि आपने y का आपने ठीक है डेल्टा y, y में कितना चेंज आएगा विद रिस्पेक्ट टू जब हम x में चेंज करेंगे, ठीक है, ये हमसे पूछ रहा है, बट आपने इसका डेरिवेटिव जब निकाला तो आपने एक्स स्क्वायर को टू एक्स कैसे लिखा, सवाल ये है। तो आइए कुछ रूल्स हम समझते हैं, रूल्स ऑफ डेरिवेटिव्स। हाँ जी, अब देखिए, आप रूल्स का वेट करें आप बच्चे, देखिए सब कुछ समझ में आएगा, पहले मीनिंग समझाना जरूरी था, आ, आगे चल के चीजें आसान ही होंगी। रूल्स ऑफ डेरिवेटिव सब कुछ सब समझ में आएगा, बस प्लीज आप वेट कर लीजिए एक से दो क्लासेस में। समझता हूं कि आपको डेरिवेटिव लेना नहीं आता है, बहुत कुछ प्रॉब्लम होगी, आप बस पेशेंस करें और बस क्लास देखें, उसके बाद आप एक मुझे थोड़ा समय दें एक दो क्लासेस के लिए, उसके बाद आप कंफर्टेबल हो जाएंगे। रूल्स ऑफ डेरिवेटिव, हाँ जी, मैं रूल्स नंबर फर्स्ट की बात कर रहा हूं, रूल फर्स्ट। चलिए फर्स्ट रूल की बात करते हैं जी। फर्स्ट रूल में अगर आपके पास में कभी भी x के ऊपर कोई पावर है, तीन है, चार है, पांच है, छह है, सात है, कुछ ही पावर हो सकता है, उसको मैं n कहता हूं, n। तो अगर मैं इसका डेरिवेटिव लेता हूं, ये मेरा क्वेश्चन है फर्स्ट, अगर मैं इसका डेरिवेटिव लेता हूं, किसका, इसका अगर मैं डेरिवेटिव ले रहा हूं और जो मेरे पास में वेरिएबल होता है फंक्शन में, इसका डेरिवेटिव ले रहे हैं, जो होता है उसी के रिस्पेक्ट में लिया जाता है। अगर x है ना तो x के रिस्पेक्ट में, तो मैं डेरिवेटिव ले रहा हूं इसका किसके रिस्पेक्ट में, इसका वेरिएबल क्या है x, x के रिस्पेक्ट में। तो ये क्या आएगा, कैसे आएगा, मैं कुछ एग्जांपल से भी साथ साथ क्लियर करूंगा। तो dx क्या आएगा, तो बच्चे जो पावर है ना उसको नीचे उतार लेना और आपके पास में x एज इट इज रहेगा, और जो पावर पहले था अब वो पावर पहले से एक कम हो जाएगा। क्या कहने का मतलब है, आइए एग्जाम्पल से बातों को समझते हैं। For example x raise to power five है, इसका आपको डेरिवेटिव लेना है, तो d आपको डेरिवेटिव लेना है किसका, x raise to power five का विद रिस्पेक्ट टू आपका x। तो क्या रिजल्ट आएगा, तो जो पावर है उसको नीचे उतार लेंगे आप, ठीक है, और x अपनी जगह पर रहेगा और पावर आपका एक कम हो जाएगा, मतलब पांच माइनस एक आपका पावर चार हो जाएगा। तो इस तरीके से आप डेरिवेटिव लेते हैं। पहले ये बात समझ में आई, क्लियर है। अब बात कर, अब हम यहां पर बात करते हैं बच्चे, आपके पास में रूल नंबर वन हुआ, ये तो वन में वन सारे रूल समझ में आएगा। रूल नंबर टू, अगर आपके पास में सिर्फ और सिर्फ आपके पास में अगर x है और इसका डेरिवेटिव लेते हैं अगर आप, किसका, x का, सिर्फ x एक आपके पास में और विद रिस्पेक्ट टू x, तो आपका ये x क्या हो जाता है, आपका वन हो जाता है। x क्या हो जाता है, आपका वन हो जाता है, क्योंकि किसी के ऊपर भी पावर जब कुछ नहीं है तो क्या माना जाता है, पावर एक, तो एक अपॉन एक्स माइनस, इसमें से वन माइनस करोगे जीरो, तो आपके पास है वन, और किसी की पावर जीरो मतलब कि क्या होता है वन, तो रिजल्ट क्या रहेगा आपका वन। तो इसलिए यहां पर कहते हैं कि सिर्फ अगर आपके पास में x है तो वो बेसिकली क्या रहेगा आपके पास में, वो आपका वन हो जाता है। ठीक है, क्लियर है। फॉर एग्जाम्पल x है, इसका आप डेरिवेटिव लेंगे, जो ऑब्वियसली मैं यहाँ पर ले चुका हूं, खैर अब इसको इसमें एग्जाम्पल की नीड नहीं है, पर चलिए एग्जाम्पल x का तो वन हो गया, अगर थ्री एक्स हो तो आप इसका डेरिवेटिव लेंगे तो कांस्टेंट नंबर का कोई डेरिवेटिव नहीं होता है, बेसिकली वेरिएबल का डेरिवेटिव होता है। तो d upon d x three x, इसका डेरिवेटिव लेंगे तो थ्री तो अपनी जगह पर ही है, अब वेरिएबल ये x क्या हो जाएगा, ये आपका एक हो जाएगा, तो बेसिकली क्या रहेगा तीन। तो मेरा कहने का मतलब यह है बच्चे कि अगर आपके पास में कभी भी कोई एक कांस्टेंट नंबर और आपके पास में x है, तो अगर आप इसका डेरिवेटिव ले रहे हैं किसका, एक कांस्टेंट नंबर और x साथ में लगा हुआ है, मल्टीप्लाई में है, तो बस आपको वो जो आपके पास में x है वो एलिमिनेट कर दीजिए, बस नंबर नंबर आपका डेरिवेटिव रह जाएगा, बस नंबर नंबर आपका डेरिवेटिव रह जाएगा। क्लियर है, समझे?
चलिए अब मैं बात करता हूं नेक्स्ट रूल की। नेक्स्ट रूल, आपको ये बात समझ में आई पहले कि कैसे करना है आपको? ये पावर उतर गया, पावर एक कम हो जाएगा। अगर सिर्फ एक्स रहा तो वहां पर एक हो जाएगा, अगर तीन एक्स है तो सिर्फ तीन रहेगा, पांच एक्स है तो सिर्फ पांच रहेगा। अब रूल नंबर मैं थ्री की बात करता हूं बच्चे। कोई भी एक कांस्टेंट नंबर है, अगर आप उस कांस्टेंट नंबर का डेरिवेटिव अगर आप ले रहे हैं, उस कांस्टेंट नंबर का डेरिवेटिव अगर आप ले रहे हैं बच्चे, तो आपके पास में क्या रहने वाला है कि उसका रिजल्ट आपका ऑलवेज जीरो आएगा। फॉर एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल से क्लियर होगा आपको। फाइव है, इसका डेरिवेटिव सिर्फ फाइव है और कुछ नहीं है, तो इसका डेरिवेटिव लेंगे आप किसका, फाइव का डेरिवेटिव ले रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ये कांस्टेंट नंबर है बस, साथ में कोई इसके वेरिएबल नहीं है, तो ये आपके पास में जीरो हो जाएगा इसका आंसर। सिर्फ कांस्टेंट नंबर होना तो उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, जीरो। बात समझे, क्लियर? रूल नंबर क्या हो गया आपके पास में, रूल नंबर आपके पास में थ्री आ गया। ये तीन रूल आपको समझ में आए, पहले बताएंगे। अभी मैं सारे क्वेश्चंस करके दिखाऊंगा, फिर उसके बाद प्रैक्टिस करवाऊंगा। प्रैक्टिस करवाने के बाद मैं आपको बच्चे आ, कुछ, अभी तो मैं कोई product rule, question rule discuss नहीं कर रहा हूं, मैं अभी बेसिक रूल बता रहा हूं आपको। पहले बेसिक रूल आपको समझ में आ जाए, फिर मैं क्वेश्चन रूल और बाकी रूल्स के ऊपर मैं आऊंगा, फिर मैं उस पर बात करूंगा, फिर मैं आपको एप्लीकेशन पे लेकर के जाऊंगा। और एप्लीकेशन पे चीजें बहुत कंफर्ट और बहुत ईजी होने वाली है, मतलब एक मिनट डेढ़ मिनट मैक्सिमम टाइम लगना है और आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन आप पहले कैलकुलेशन को सीख लीजिए इस चैप्टर में, ये बिल्कुल नया और अलग चैप्टर है। मैथमेटिक्स और फाइनेंस तो कनेक्टेड रहेगा आपसे, simple interest, compound interest, effective rate, discount rate, आपके पास में एन्युटी, ये सब चीजें समझाऊंगा, बड़े अच्छे समझ में आएगा आपको, इंस्टॉलमेंट, ये सब समझ में आएगा आपको, बड़ा कंफर्ट रहने वाला है आपके लिए वो। आपके लिए मैट्रिक्स भी बड़ा कंफर्ट रहने वाला है, ठीक है ना। वहां मल्टीप्लाई, एडिशन, बस सब्ट्रैक्शन, यही सब चीजें चलती हैं। बट ये चीजें चैलेंजिंग है और मैं इस चीज को और आपके एग्जाम्स में आपको मैं बता रहा हूं, पहले इसलिए स्टार्ट कर रहा हूं मैं क्योंकि इस समय आपके पास समय है। जो चीज डिफिकल्ट है उसको समय देकर के अगर आप पढ़ोगे तो आपको अच्छे समझ में आएगा। एग्जाम टाइम में कम समय रहेगा, प्रेशर में आओगे और उस समय इसको पढ़ोगे तो ये आपके लिए बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। इसलिए अभी अगर मैं इसको बेसिक कैलकुलस और एडवांस कैलकुलस में अगर मैं पूरा का पूरा एक अच्छा खासा समय भी दे दूं अगर मैं इस पे, पर आपके एग्जाम्स में स्कोर भी बहुत अच्छा बन जाएगा। मैट्रिक्स क्या है, मैट्रिक्स को तो आप पांच से छह दिन सात दिन की अगर आप क्लासेस देख लेंगे तो उसमें भी आप अटेम्प्ट कर लेंगे। तो पहले इस पे फोकस करेंगे आप। हाँ जी, तो रूल नंबर थ्री आपको समझ में आ गया। बात करता हूं मैं रूल नंबर फोर की। रूल नंबर फोर क्या कहता है आपका? फॉर एग्जाम्पल आपके पास में अंडर रूट एक्स है, इसका आप डेरिवेटिव ले रहे हैं। एग्जाम्पल है, क्या ले रहा हूं मैं, रूट एक्स, रूट में कोई आपके पास में वेरिएबल है, डेरिवेटिव ले रहे हैं डी अपॉन डी एक्स। किसका डेरिवेटिव लिया जा रहा है आपके पास में? रूट एक्स का डेरिवेटिव लिया जा रहा है, ऐसे लिखते हैं। चलिए, तो क्या होगा बेसिकली आप इसको एक्स और रूट का मतलब क्या होता है, पावर वन बाय टू।
यही होता है बच्चे, रूट का मतलब क्या होता है, पावर वन बाय टू। मैं पहले प्रूफ कर रहा हूं, फिर इसका डायरेक्ट मैं तरीका बता दूंगा। पावर वन बाय टू। अब अगर आप इसका डेरिवेटिव लेंगे तो मैंने क्या सिखाया आपको, मैंने आपको सिखाया है बच्चे कि आपके पास में पावर क्या होता है, पावर आपका नीचे आ जाता है और ये ऐसी, और इसमें से आपका one minus one by two में से इसमें से पावर एक कम हो जाता है। ये सिखाया मैंने अभी थोड़ी देर पहले, वन बाई टू और एक्स रेज टू पावर क्या आ जाएगा आपके पास में एक बटा दो, आधे में से एक जा रहा है तो माइनस आधा बचेगा। बात समझिए बच्चे। अब अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो आपके पास में किसी की भी पावर अगर नेगेटिव होती है, किसी की भी पावर अगर बच्चे नेगेटिव होती है तो बेसिकली क्या होता है कि पावर को पॉजिटिव करने के लिए बेस रेसिप्रोकल हो जाता है। तो बेस आपका ये एक्स नोमिनेटर में है तो किसमें आ जाएगा, ये ये आपका एक्स डिनोमिनेटर में हो जाएगा और अब यही पावर किसमें हो जाएगा, पॉजिटिव में। जब भी पावर नेगेटिव में होता है तो बेस रेसिप्रोकल हो जाता है, तो एक्स नोमिनेटर से डिनोमिनेटर में आ जाएगा। अब पावर पॉजिटिव में हो गया। अब आप सॉल्व करेंगे इसको तो आपके पास में क्या यहाँ पर देखने को आपको मिल रहा है, तो आपके पास में वन अपॉन टू और इसको अंडर रूट एक्स बोलेंगे आप। क्लियर है बच्चे? तो one upon two under root x. तो कभी भी अंडर रूट एक्स का जो अगर आप यहाँ पर रूट लेते हैं तो क्या रिजल्ट आपके पास में आने वाला है, one upon two under root x. तो इस बात को आप कंक्लूड कर लीजिए कि derivative d upon d x किसका, रूट एक्स का, रूट एक्स का, तो क्या होने वाला है, one upon two root x होने वाला है, ये रहने वाला है। बस इसका ध्यान रखेंगे, रूल नंबर आपके पास में कौन सा, फोर है। ठीक है बच्चे, क्लियर है। अगर मैं बात करता हूं यहां पर रूल नंबर फाइव के, रूल नंबर फाइव की, तो वन अपॉन एक्स की मैं बात करता हूं, क्या आपके पास में वन अपॉन एक्स की। खैर यहां पर क्वेश्चन रूल आप लगा सकते हैं, बट डायरेक्ट मैं यहां पर आपके पास में आ, इस केसेस में मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूं कि इसमें आपके पास में क्या आपको किस तरीके से करना है। देखिए बच्चे, खैर आपके पास में ये मैं इसको लिख सकता हूं कि ये वन इंटू, अगर आपको उसको डेरिवेटिव लेना है, किसका डेरिवेटिव लेना है, डी अपॉन डी एक्स, किसका, वन अपॉन एक्स का, ये पूछ रहा हूं मैं आपसे। तो खैर इसको लिखा जा सकता है आपका क्या, one into x raise to power minus one, लिख सकते हो आप इसको। क्लियर है? क्यों लिख सकते हो इसको, मैंने क्या बताया कि इसके ऊपर किसी और पावर कुछ नहीं है तो आप क्या मानोगे, एक, तो एक्स के ऊपर पावर कुछ नहीं है तो आप इसको एक कंसीडर कर सकते हो। तो जैसे ही आप पावर का साइन चेंज करते हो ना, तो वो जो आपका उसका बेस होता है वो अपनी पोजीशन चेंज कर लेता है। अगर पावर को पॉजिटिव से नेगेटिव करना चाहते हो तो कर सकते हो, बस उसके बेस को उसकी पोजीशन चेंज कर देना। अगर वो डिनोमिनेटर में तो नोमिनेटर में, अगर नोमिनेटर में डिनोमिनेटर में ले आओ, रेसिप्रोकल कर दो। तो ऐसे ही इसकी पावर कुछ नहीं है तो क्या माना मैंने, एक माना। तो बस मैं इसको क्या करना चाहता हूँ, पावर को मैंने साइन चेंज करा तो ये क्या हो गया, ऊपर आ गया। अब यहाँ पे अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो ये मेरे पास में क्या रहने वाला है। अब पावर मैंने क्या बोला था, नीचे उतारो आप, तो नीचे उतारोगे तो क्या आ जाएगा, minus one into one into एक्स और इसमें से माइनस वन करोगे तो माइनस टू हो जाएगा, तो क्या आपका आया minus x raise to power minus two. अगर आप इसको सॉल्व करोगे माइनस और इसको पावर को पॉजिटिव करोगे तो one upon x raise to power two. तो आपको समझ में आया कि बेसिकली रूल नंबर फाइव का आपको गोल्डन रूल समझ में आया कि आप इसका अगर कभी भी डेरिवेटिव करते हो, किसका डेरिवेटिव अगर आप करते हो डी अपॉन डी एक्स, किसका जी, वन अपॉन एक्स का, तो आपका रिजल्ट क्या रहने वाला है, minus one upon x square. Clear है बच्चे, बात समझे? तो minus one upon x square. और इसके सिंपल से एक बात ध्यान रखना, साइन चेंज हो जाता है और पावर एक बढ़ जाता है, बस सीधी सी बात है। मैं आगे भी इसको डायरेक्ट करता हूँ मिलूंगा, बट फिलहाल आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। क्लियर है जी, कोई डाउट? और एग्जाम्पल ले लेते हैं यहाँ पर हम। रूल नंबर पाँच चल रहा है अभी आपका, टाइम भी इतनी जल्दी कैसे हो गया जी आपका? अच्छा, सवा छः क्लास रखी थी आपकी आज। हाँ जी देखिए जरा, तो अब यहाँ पे एग्जाम्पल कुछ और भी ले लेते हैं। One upon x raise to power three, तो बस minus one upon x raise to power four हो जाएगा। इतना ध्यान रखिएगा, क्योंकि जब भी एक्स आपका डिनोमिनेटर में आ रहा है और इसका डेरिवेटिव ले रहे हैं तो बस साइन चेंज हो जाएगा आपका और जो पावर है वो एक बढ़ जाएगा। तो डेरिवेटिव में रूल नंबर क्या समझ में आ गया आपको पास में, आपको रूल नंबर पांच समझ में आ गया। बात करते हैं रूल नंबर सिक्स की। चेन रूल वगैरह बात की बात है। रूल नंबर सिक्स, अगर आपके पास में बच्चे ई रेस टू पावर, पहले आप लॉग एक्स देख लीजिए, लॉग एक्स, लॉग एक्स क्या है, लॉग टेबल से समझाऊंगा, फिलहाल आप देखिएगा कभी भी आ जाए आपके पास में तो वन अपॉन एक्स हो जाता है, ठीक है। या फिर सीधे लिख देता हूं मैं derivative of d upon d x, किसका, लॉग एक्स का, तो इसको हम लिखते हैं वन अपॉन एक्स लिखते हैं, ये बेसिक रूल है बस। सातवां रूल, अगर आपके पास में बच्चे e raise to power x आ जाए और इसका अगर आप डेरिवेटिव ले रहे हो डी अपॉन डी एक्स, तो आपके पास में e raise to power x ही रहता है, ठीक है। अब last and final rule, trigonometry आपके इसमें नहीं है, ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है भाई साहब। ट्रिग्नोमेट्री और अलजेब्रा वो सब चीज़ें नहीं है आपके इसमें, तो इतना घबराने की जरूरत नहीं है, एप्लीकेशन पे चीज़ें आसान ही होंगी। तो आपके पास में एट्थ रूल, अगर आपके पास में ए और जिसके रिस्पेक्ट में आप डेरिवेटिव ले रहे हो वही खुद एज अ पावर यूज हो रहा है, तो आप, आप यहां पर क्या कर सकते हो, इसका डेरिवेटिव अगर आप ले रहे हैं, पहले ये देखिए यहां तक किसी बच्चे को डाउट है, इसलिए डे वन में सारे रूल ही बता रहा हूं आपको। यहां तक किसी बच्चे को डाउट है, सर रिपीट कह रहे सर वापस से बता दो, कौन सा बच्चे, कौन सा बताऊं? आयुषी, आ, साहिल तो कह रहे हैं क्लियर है, और हर्ष भी कह रहे हैं क्लियर है। रूल नंबर पांच, ठीक है, आप रूल नंबर पांच बोल देंगे आप कि कौन सा आपको रूल जानना है।
ठीक है बच्चे, अब देखिएगा जब आप जिस, अ, वेरिएबल के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव निकाल रहे हैं वही एज अ पावर में हो, तो क्या करते हैं, एज इट इज रखते हैं। बस क्या रहने वाला है आपका, लॉग ए आ जाएगा। अब लॉग ए क्या होता है, लॉग की वैल्यू कैसे निकालते हैं वो सब मैं आपको सिखाऊँगा। क्लियर है? क्योंकि लॉग का इस्तेमाल बेसिकली क्या होता है, like two raise to power one by eight कैसे निकालोगे, तो हम लॉग से निकालते हैं ना, लॉग लगाते ही पावर नीचे आ जाता है तो सॉल्व हो जाता है ना वन बाय एट, और ये हो जाएगा मेरा लॉग टू। अब लॉग टू क्या है, ये लॉग टेबल होती है, आपको एग्जाम में मिलेगा, देख करके वैल्यू रिप्लेस कर दो, ठीक है, नहीं तो मैं निकालना सिखाऊँगा ये आपको, और लॉग टेबल कैसे देखते हैं वो भी सिखाऊँगा मैं आपको, तो हर चीज सिखाने वाला हूँ। बट फिलहाल लॉग क्या है, कब यूज होता है, जब पावर आपके लिए सॉल्व नहीं हो पा रहा, लॉग लगा करके पावर नीचे उतार दो, देन सॉल्व कर दो, लॉग की वैल्यू आपको एग्जाम में टेबल मिलेगा, टेबल कैसे देखते हैं वो मैं बताऊँगा आपको। ये आठ रूल हैं बेसिकली। अब आपके पास में सबसे पहले, अब आप जहाँ पे जो डाउट्स हो रूल को पूछो, सवाल फिर मैं मतलब कि थोड़ा सा प्रैक्टिस करवा दूँ इस चीज के ऊपर। हाँ जी, तो बताएँगे सबसे पहले मुझे रूल नंबर वन, किसी बच्चे को डाउट, जितने बच्चे देख रहे हैं यहाँ पर क्लासेस को, रूल नंबर वन किसी बच्चे का डाउट अभी बताता हूँ मैं ए क्या है आपका। पहले बताइए जरा रूल वन में किसी को डाउट, यस और नो। चलिए आगे बढ़े फिर हम। रूल नंबर टू में किसी को डाउट, मैं चैट पे अब ध्यान दे रहा हूँ क्योंकि बच्चे मैं पढ़ाता भी रहूँगा और लगातार मैं चैट पे ध्यान दूँगा, तो फिर क्या होगा, क्लासेस डिस्टर्ब रहेंगी कि मैं देख रहा हूँ, बात कर रहा हूँ, फिर पढ़ा रहा हूँ, तो कंटेंट कम डिलीवर हो पाएगा। इसलिए पढ़ाते वक्त मैं बीच बीच में देख लेता हूँ, लेकिन फिर उसके बाद फाइनली लास्ट में मैं आपसे सारी चीजें पूछता हूँ कि आपको कोई डाउट है तो बोल दो, मैं रिपीट करने के लिए रेडी हूँ। तो रूल नंबर वन में कोई डाउट नहीं। Rule number two doubt, rule number two में बच्चे कोई डाउट है किसी बच्चे को? रूल नंबर वन में क्या बताया, किसी भी आप जिसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव ले रहे हैं, अगर उसके ऊपर कोई पावर है तो पावर नीचे उतार लो और उसके ऊपर पावर को एक कम कर दो। रूल नंबर टू, आप जिसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव ले रहे हैं उसके ऊपर पावर कुछ भी नहीं है या फिर पावर एक है, तो आप वहाँ से वो क्या हो जाता है, हट जाता है, उसकी जगह पर एक आ जाता है। रूल नंबर आपका थ्री, कोई भी कांस्टेंट नंबर का डेरिवेटिव लेंगे तो वो आपका क्या हो जाएगा, वो आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। रूल नंबर फोर, अगर अंडर रूट एक्स है तो मैंने वही बात करा है कि अंडर रूट एक्स का मतलब होता है पावर वन बाय टू। अब मैंने वही पहला रूल नंबर फर्स्ट अप्लाई कर दिया, पावर को नीचे उतार दिया, डेरिवेटिव लेने वक्त पावर वन माइनस कर दिया, one by two. Rule number चार में बताया कि मैंने आपके, अगर आपके यहाँ पर पावर नेगेटिव है उसको पॉजिटिव करना है तो जो उस पावर का बेस है उसको रेसिप्रोकल कर दीजिए। तो ये एक्स है तो ये वन बाय एक्स हो जाएगा, पावर पॉजिटिव हो गया। अब पावर वन बाय टू का होता है रूट, तो आपको हमेशा बताया कि एक्स अंडर रूट एक्स का आपके पास में डेरिवेटिव क्या होगा, one upon two root x होगा, ठीक है। ये मैंने डायरेक्ट लिख दिया। रूल नंबर पाँच आप कहते हैं सर ये कैसे हुआ, तो वन बाय एक्स है तो वन तो अपनी जगह पर फिक्स है भैया, ठीक है ना, वन बाय एक्स है, वन अपनी जगह फिक्स है, एक्स को मैं ऊपर लेके जाना चाहता हूँ, तो जब किसी की पोजीशन चेंज करते हो ना आप, अगर आप न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर में करना चाहते हैं, डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में करना चाहते हैं, करिए, बिंदास करिए, कोई दिक्कत नहीं है। मेरी बात समझिए, जैसे कि for example two by eight है, आप चाहते हो कि टू डिनोमिनेटर में आए तो बिंदास करो, वन बाय टू कर दो, बस जो पावर है उसका साइन चेंज हो जाता है।
क्लियर है? तो अगर आप जो है यहां पर अगर आप देखेंगे कि आपका x denominator में, मैं चाहता हूं न्यूमरेटर में चला जाए तो जाने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, x numerator में हो गया, बट पावर इसका एक है तो माइनस एक हो जाएगा। अब वही रूल, रूल नंबर वन, पावर यहां आएगा और पावर में से एक माइनस होगा, तो माइनस वन माइनस वन तो माइनस टू हो जाएगा। अब सॉल्व करेंगे यहां पर हम minus one x power minus two. अब पावर को पॉजिटिव करने के लिए फिर बेस अपनी जगह से बदलेगा, वन अपॉन एक्स हो जाएगा और पावर वन बाय टू हो जाएगा। तो यहां पर मैंने डायरेक्ट तरीका बता दिया कि आपके पास में जो भी पावर वन अपॉन एक्स के ऊपर जो भी पावर है, पावर एक बढ़ा दो और माइनस साइन लगा दो, डायरेक्ट आपका डेरिवेटिव हो जाएगा। क्लियर है बच्चे? रूल नंबर पांच में चार आपका हो गया, पांच हो गया, पांच में कोई डाउट है? चार और पांच में सर लॉग एक बार बता दो, ठीक है मैं लॉग एक बार बता देता हूं। पहले रूल नंबर पांच, अभी लॉग तो मैंने बताया ही नहीं है। Rule number six, log x, अगर लॉग एक्स है तो उसका डेरिवेटिव लेने पर क्या आ जाएगा मेरे पास में वन अपॉन एक्स आ जाएगा। ठीक है जी। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास में लॉग फाइव एक्स, वो तो चेन रूल में बताऊंगा मैं, आप वन अपॉन फाइव एक्स और इसका डेरिवेटिव होगा फाइव, तो वन अपॉन एक्स होगा। अब ये कैसे होगा अभी, क्योंकि यहां पर आपको ये तो समझ में आ गया कि लॉग के साथ में जो होता है वो वन अपॉन हो जाता है, लेकिन आप देखिएगा वो एक्स के फॉर्म में, बट एक्स की जगह पर कुछ और है तो इसका फिर से डेरिवेटिव करेंगे तो पांच एक्स का डेरिवेटिव करेंगे पांच। अब ये सब क्या है अभी मत सीखिए इस बात को, क्योंकि ये मैं आपको चेन रूल में बताऊंगा, चेन रूल, प्रोडक्ट रूल सब कुछ डिस्कस होगा। फिलहाल लॉग के साथ में जो भी होगा वो वन अपॉन में आ जाएगा। ठीक है, a raise to power x कभी भी चेंज नहीं होता है, और a raise to power x आपके पास में दिस वन। नेक्स्ट क्लासेस में मैं इसी में चेन रूल बता दूंगा आपको, इसी के अंदर चेन रूल भी मैं लास्ट नेक्स्ट क्लासेस में आपको बता दूंगा। ऐसा differentiation समझाऊंगा आपको कि आप differentiation का कोई इश्यू नहीं होगा, बस एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन में फोकस करेंगे। आठ रूल समझ में आपको आ गए, क्लियर है बच्चे? चलिए अब एक एग्जांपल लेता हूं मैं, कुछ आपको डेरिवेटिव करके दिखाना है। एक एग्जांपल ले रहा हूं, एक्स रेस टू एक फंक्शन है मेरे पास में, फंक्शन ऑफ एक्स, फंक्शन क्या है मेरे पास में, x raise to power three plus five x minus three. इसका डेरिवेटिव लीजिए आप। तो डेरिवेटिव कैसे लेंगे, मैं डेरिवेटिव ले रहा हूं किस फंक्शन का, एफ एक्स फंक्शन का ले रहा हूं डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू जिसका मैं डेरिवेटिव ले रहा हूं उसके अंदर वेरिएबल कौन सा है, एक सिंगल वेरिएबल ही घूमेगा, कौन सा वेरिएबल घूम रहा है, एक्स, तो विद रिस्पेक्ट टू एक्स। अब क्या आएगा, पहले फर्स्ट का, फर्स्ट का रूल क्या होता है, three x raise to power, power एक कम हो जाएगा, प्लस पांच एक्स है तो एक्स ऊपर कुछ नहीं तो गायब, ये एक हो गया, सिर्फ पांच बचेगा, कांस्टेंट नंबर का डेरिवेटिव जीरो होता है। तो ये आपका फाइनल क्या हुआ, आंसर हुआ। तो बस इतना ही डेरिवेटिव आप सीख लीजिए, आपको आगे ये चीजें काम आएंगी। चलिए और एग्जाम्पल लेते हैं कि आपको आपके पास में एक फंक्शन दे रहा हूं मैं, x की power five plus two x square minus five x plus six. चलिए इसका डेरिवेटिव आप ले जल्दी से लेकर के आप कैलकुलेट करके दिखाएं जरा मुझे।
ए क्या है एट्थ रूल में, चलो अभी बताता हूं मैं आपको बच्चे। देखो बच्चे क्या करेंगे आप, डेरिवेटिव किसका लेंगे, एफ एक्स फंक्शन का with respect to d x. क्या आपका आएगा, पहले इसको सॉल्व करेंगे तो five x raise to power four plus ये टू जब नीचे आएगा ना तो नीचे वाली संख्या को मल्टीप्लाई कर देगा फोर और x raise to power one रहेगा, तो वन पावर लिखने की जरूरत नहीं है, ये तो माइनस पाँच रहेगा, कांस्टेंट नंबर जीरो हो जाएगा। तो five x raise to power four plus four x minus five, ये बेसिक सी बातें हैं, ये समझनी है आपको। ये तो चीज समझा रहा था मैं, डेरिवेटिव लेते कैसे हैं। खैर एग्जाम में कैसे पास होंगे, एग्जाम में मार्क्स कैसे आएंगे, वो तो मैं कुछ चंद सवाल बता करके भी आपको करवा सकता हूँ, लेकिन बात उसकी नहीं है। समझेंगे तो ज़्यादा बेहतर कर पाएंगे, क्योंकि सवाल एप्लीकेशन बेस्ड होगा, अंडरस्टैंडिंग नहीं है। कैलकुलेशन अगर होता ना तो आपको ठीक है रटवा भी देता, खैर रटवाता तो मैं कभी भी नहीं हूँ, कभी करता भी नहीं, पर फिर भी करो। पर सवाल ऐसा नहीं आएगा ना कि आप इसको करो, सवाल में आएगा भैया कॉस्ट इतना है तो मार्जिनल कॉस्ट क्या है। अब आपको कॉस्ट भी समझना होगा, मार्जिनल कॉस्ट भी समझना होगा, और मार्जिनल कॉस्ट कैसे डेरिवेटिव से निकालते हैं वो भी समझना होगा। अच्छा चीज़ें तो खैर आसान ही होंगी, मुश्किल कुछ नहीं होगा। डन बच्चे, अब किसी को डाउट है तो प्लीज पूछिए। देखिएगा स्टूडेंट्स क्या कह रहे हैं कि sir are rule number eight A क्या है? ए आपका कोई भी नंबर हो सकता है, like, uh, five raise to power x. तो इस बार जो वेरिएबल के रिस्पेक्ट में आप निकालते हो वो वेरिएबल खुद पावर बना हुआ है, तो आप यहां पर क्या करेंगे, इसको आप एज इट इज रखेंगे five raise to power x और अपॉन में आपके पास में लॉग फाइव, आप वैल्यू निकालेंगे, ठीक है जी, लॉग फाइव, ये लॉग टेबल से पता लग जाएगा आपको, लॉग टेबल आपको गिवन होंगी। क्लियर है, कोई डाउट? तो ये कुछ basic rules था, तो आज की क्लास में इस रूल्स को आप जो है एक बार आप कर लेंगे, और ऐसे ही कुछ बेसिक सवाल हैं आपके, उसको भी आप यहाँ पर कर लें, लाइक माइनस और एग्जाम्पल ले लेते हैं, minus three x square minus five x raise to power minus three into plus five x plus minus seven, इसका डेरिवेटिव लेना है आपको, ये आपके पास में एक फंक्शन है, ठीक है बच्चे।
करो साथ साथ, करिए सॉल्व इसको, करेंगे साथ साथ कर लो। देखिए डेरिवेटिव ले रहा हूं मैं, किसका ले रहा हूं, एफ फंक्शन का। कोई एक फंक्शन है, उसको हम फंक्शन एक्स के रिस्पेक्ट में दिया हुआ है, एक्स वेरिएबल है, फंक्शन में एक्स वेरिएबल है। अब फंक्शन क्या होता है उसके बारे में भी बात करेंगे, बस एक बार आने तो दीजिए एप्लीकेशन। और जो वेरिएबल घूम रहा होता है सवाल में उसी के रिस्पेक्ट में करते हैं कि इसमें चेंज आएगा तो इसमें कितना टाइम्स चेंज आ सकता है। तो सॉल्व करेंगे आप इसको तो क्या जाएगा मेरे पास है माइनस सिक्स एक्स, यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो माइनस तीन यहाँ पर नीचे उतरेगा तो ये पंद्रह हो जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस और माइनस प्लस मतलब कि सेम साइन टकराता है मल्टीप्लाई के लिए तो प्लस हो जाता है, और तीन पाँच को करेगा तो पंद्रह हो जाएगा। और एक्स इसमें से पावर में एक घटा दूंगा तो माइनस पावर चार हो जाएगा। ठीक है, यहाँ सॉल्व करेंगे तो प्लस पाँच और ये तो आपका जीरो हो जाएगा, तो minus six x plus fifteen x raise to power minus four plus five. Clear है बच्चे, समझ में आया आपको ये? बिल्कुल सही। तो अब आप डेरिवेटिव ले सकते हैं क्या? चलिए, तो डेरिवेटिव अब आप ले सकते हैं और डेरिवेटिव से रिलेटेड कुछ रूल्स मैं बताऊंगा, चेन रूल बताऊंगा मैंने इस क्लासेस में, फिर मैं प्रोडक्ट रूल बताऊंगा, फिर मैं आपको क्वोशेंट रूल बताऊंगा, फिर प्रोडक्ट रूल और क्वोशेंट रूल में फिर मैं चेन रूल अप्लाई करूंगा। ये पहले आप अपने कैलकुलेशन बना लीजिए, जो बच्चे मैथ्स बैकग्राउंड के नहीं है या जिनका गैप आ गया है, पहले कैलकुलेशन बना लो आप अपने हाथ में, उसके बाद एप्लीकेशन में तो मुझे बस कॉन्सेप्ट बताना है और कैलकुलेशन आपका यही रहेगा जो आप सीख रहे हैं, इसमें कोई चेंज नहीं आने वाला है। हर सवाल में कैलकुलेशन सेम रहेगा, कोई भी सवाल सेम कैलकुलेशन, कोई भी सवाल सेम कैलकुलेशन, करने का तरीका वही रहेगा, बस आपके पास सवाल को समझने की एक अंडरस्टैंडिंग आपको क्लियर करनी होगी मुझे, लेकिन कैलकुलेशन की समझ पहले आ जाए फिर मैं आपको सवाल पर लेकर के जाऊंगा तो चीजें ज्यादा बेटर रहेंगी, क्योंकि वहां कैलकुलेशन की हेडेक नहीं रहेगी। जब मैं सॉल्व करूंगा तो आप हर चीज को अंडरस्टैंड कर पाएंगे। तो इसलिए कैलकुलेशन के ऊपर मैं क्लासेस दूंगी, नेक्स्ट क्लासेस में चेन रूल के ऊपर लेकर के आऊंगा। ठीक है बच्चे, तो डेरिवेटिव में धीरे धीरे करके आप सब कुछ ईजिली और अच्छे से सीख पाएंगे। तो मैं कैलकुलस फर्स्ट जब करवा लूंगा तो फिर कैलकुलस फर्स्ट का मैं प्रीवियस फाइव ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, टेन ईयर में से। ठीक है, तो अगर आप उसको अच्छे से कर पाए, परफेक्ट तरीके से मैनेज कर पाए, अगर आप आपके अपने आप ही आंसर आ रहे हैं, आप खुशी अंदर से आ रही है, तो मतलब परफेक्ट अच्छे तरीके से प्रिपरेशन आपकी चल रही है। फिर हम कैलकुलस टू पे जाएंगे। ठीक है, तो जिस चैप्टर को हम फिनिश करेंगे उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम उसके एंड में ही खत्म करेंगे, क्योंकि एग्जाम एक चैप्टर अभी खत्म करा है, बाद में खत्म करा, फिर एग्जाम टाइम में फर्स्ट चैप्टर का प्रीवियस ईयर डिस्कस कर रहा हूं, आप सोचोगे ये कब हुआ था, इसलिए साथ साथ करेंगे तो आपको याद भी रहेगा, आपको समझ भी आएगा। फोर कैसे आया बच्चे, देखिए पावर में माइनस वन करेंगे ना तो माइनस तीन तो ऑलरेडी पावर था, पावर में माइनस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये माइनस फोर होगा ना।
सर आपको मैं एक बार बता देता हूँ, आप में से कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जो मैथ्स बैकग्राउंड के नहीं है, जिनको गुणा भाग वगैरह में दिक्कत हो, साइन वाइन कर, कैलकुलेट करने में दिक्कत हो, एक तो ये हो गया। एक एक्स की वैल्यू वगैरह फाइंड करने में दिक्कत हो, अगर ऐसा कोई स्टूडेंट है तो भैया बता देना पहले, आपके पास में कोई कॉन्टैक्ट नंबर होगा ना, एक तो जो आपके पास में आप कोर्स परचेस करने के बाद में आपके पास में फ़ोन आया होगा कि नंबर सेव कर लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम होगी तो मुझे कॉल कर लीजिए, तो एक तो आपके पास वो नंबर होगा। एक जब आपके पास में जैसे भी आपने कोर्स लिया, जिसके भी थ्रू आपने टीम मेंबर से लिया, उसका नंबर आपके पास में होगा, तो आप दो नंबर ऑलरेडी रहते हैं। अगर आपके पास में इसमें से कोई भी अगर आपके पास में प्रॉब्लम है कैलकुलेशन में कि एक्स की वैल्यू कैसे निकालें, ये कैसे सॉल्व करें, एलसीएम वगैरह कैसे लें, मतलब बेसिक कैलकुलेशन, तो सर आप एक बात बता रहा हूं कि आप टीम मेंबर को एक बार अपने बारे में बता दीजिएगा कि मुझे बेसिक कैलकुलेशन जीरो है। मैं अभी बैच में नहीं पूछ रहा आपसे, कमेंट करके बताओ, नहीं आपकी अपनी प्राइवेसी है, मत बताओ। पर अगर आपका जीरो बिल्कुल ये भी ये लेवल भी वीक है, तो आप जो है अपने टीम मेंबर या फिर जो कॉल परचेस से आपने बात किया था अपने काजल मैम से, आप उनको बता दीजिएगा, आपका इस बेसिक कैलकुलेशन का एक फोल्डर अवेलेबल हो जाएगा, जिसमें आपको काटना, सॉल्व करना, प्लस माइनस ये सारी चीजें सिखाई गई हैं। ठीक है, क्लियर है? वो एक फोल्डर अवेलेबल हो जाएगा, लेकिन मैं इस बैच के अंदर वो चीजें डिस्कस करने से बेटर है वो फोल्डर ही बना हुआ है, ज्यादा नहीं बारह पंद्रह क्लासेस है, आपकी कैलकुलेशन अच्छी हो जाएगी। ठीक है, वो आपको मिल जाएगा बेसिक कैलकुलेशन के नाम से। बच्चे हैंड रेज एप्लीकेशन इसलिए ऑप्शन इसलिए एप्लीकेबल नहीं कर पाता हूँ, रीजन है कि बच्चे एक नहीं है, बच्चे बहुत ज्यादा होते हैं, हर बच्चा अपने हिसाब से बजाता है, तो यहाँ पर क्लासरूम में बड़ी साउंड क्रिएट होती है, वो माइक में जाएगा और बाद में आप रिकॉर्डेड क्लासेस देखोगे ना तो आपके लिए बहुत इरिटेटिंग साउंड आएगा वो। ठीक है जी, मिलते हैं नेक्स्ट क्लासेस में। जेके ठकराल बुक को आप फॉलो कर सकते हैं, क्लियर है? और मेरा मानना है कि टेन ईयर सफिशिएंट है, बट आप एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करना चाहते हैं जेके ठकराल फॉलो करो, और आप जेके ठकराल बुक को नहीं आप ले रहे हैं तो आप टेन ईयर आपके लिए बेस्ट है, सफिशिएंट है। ठीक है जी, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू जी, थैंक यू सो मच।